माई जी अब नहीं जनुआ के बिना मिले। जाए दे कबरवा प माई। अ, खेसारी भैया के साथ गाई हूँ देवी गीत, समर भैया के साथ तो बहुत सारा गाना है।
हम्म, हम्म, हम्म,
फिर इसके बाद अंकुश राजा जी के साथ गाई हूँ और कल्लू जी के साथ।
हम्म,
मैं 2013 के दिसंबर में आई थी, लास्ट मंथ में।
हम्म, हम्म, बनारस में। हम्म, रखी थी।
नहीं, मैं इस लाइन में पैर रखी थी जब, मैं तब का बता रही हूँ। हर जनती जे पढ़ब इतना प्यार में छती सा हो, ले ले रहती अग्नि परीक्षा हो।
आज हम बनारस में पहुंचे हैं एच के फिल्म्स के स्टूडियो में। और यहाँ पे देखिए हसन राजा जी हैं, इधर थोड़ा चेहरा दिखाइए। म्यूजिक डायरेक्टर हैं, बड़े म्यूजिक डायरेक्टर है बनारस में, बड़े बड़े धमाका, समर सिंह, बहुत सारे नाम क्या गिनवाए, बहुत सारे स्टार का म्यूजिक यहाँ यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे रेखा रागनी जी मौजूद है, जो अभी गाना इनका ट्रेंडिंग में चल रहा है ना, चीखा तनी लिखा तनी कैसे करके वो गाना है, इनका बहुत सुंदर गाना है। सारे लोगों से बातचीत करवाएंगे, हसन राजा से भी बात करवाएंगे, बने रहिएगा। स्वागत है सबसे पहले रेखा रागनी जी गंगा न्यूज में।
Thank you.
अच्छा, गाना एक आपका बज रहा है, वो कैसे है गाना? चीखा तनी लिखा तनी, काफी लोग रील बना रहे हैं इस गाने पे, तमाम मतलब कि गाना लोग अ, मतलब अच्छे से सुन रहा है, गजब तरीके से ये गाना भी आपने गाया है ये।
हाँ, गाना मैंने गाया है, बहुत लोगों ने गाया भी है इस गाने को।
हम्म हम्म।
अ, बहुत लोगों ने गा दिया उठा करके।
उठा करके भी गाया लोग।
हाँ, उठा करके भी कुछ देखी हूँ मैं, दो चार सिंगर लोग गाए हैं।
हाँ। हाँ।
एक एक सिंगर है, पूरा सेम ही नाम रख दिए हैं मेरे एल्बम का। मेरे एल्बम का नाम है कवर और वो भी सेम ही रख दिए हैं कवर।
हम्म। हम्म।
तो अच्छा लग रहा है कि अ, कोई गा रहा है, अच्छा लग रहा है तो लोग गा रहे हैं, कोई बात नहीं, बढ़िया लग रहा है।
लेकिन लोग तो अगर सेम गाना गाने के बाद स्ट्राइक देना स्टार्ट कर, आपने स्ट्राइक नहीं दिया?
हल्का फुल्का लोग चेंज कर रहे हैं। ऐसा है ना कि ये मेरा जो गाना है पारंपरिक धुन है, तो पारंपरिक धुन में कोई कॉपीराइट किसी को नहीं मार सकता है।
हम्म हम्म हम्म
हाँ, मेरा पूरा शब्द अगर रहता है तो थोड़ा सा हो सकता है।
हम्म हम्म
पारंपरिक धुन है तो लोग बहुत लोग गा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं उससे।
हम्म, कोई दिक्कत नहीं।
हम्म।
चलिए अपना लाइन गाइए।
हम्म, हर किची खतनी लिखतनी रोजे रोजे नमवया चढ़वा पमाई जी अब नहीं जनुआ के बिना मिले जाए दे कबरवा पमाई जी अब नहीं जनुआ के बिना मिले जाए दे कबरवा प।
गजब के गाती है ये गाना गा के मतलब कि धमाका कर दिया है। लोग काफी लोग जो है ना इस पे रील बना रहा है, एक से एक बढ़ के कलाकार गांव देहात मतलब देखिएगा ना तो खूब रील बन रहा है। अच्छा ये बताइए, क्या सोच करके ये गाना गाई थी कि ये अ, हमके जाय दे मिलने कबरवा पे, क्या कोई मजनू उजनू है क्या आपका ऐसा तो?
<laughs>
दिल में कैसे मतलब ख्याल आया ये गाने को लेकर?
ऐसा कुछ भी नहीं है अ, लोग अ, मेरा ज़्यादातर सैड सॉन्ग ही पसंद करते हैं, तो मैं सैड सॉन्ग ही गाती हूँ लगभग, क्योंकि लोग पसंद कर करते हैं तो मैं मुझे भी अच्छा लगता है कि लोग पसंद कर रहे हैं तो मैं और गाऊँ।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये गाना मेरे राइटर साहब जी अ, वशिष्ठ सुनील सुरीला जी लिखे और लिख कर के हमको मुखड़ा भेजे कि अ, देखिए थोड़ा ठीक है क्या?
हम्म हम्म। हम्म।
तो मुझे बहुत अच्छा लगा, कुछ अलग लगा कि अ, माई जियब नहीं जनुआ के बिना मिले जाए दे कबरवा पे, तो मुझे हाँ।
हम्म। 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 दर्द भरे गाने हैं, पूरा इसमें दर्द छलक रहा है।
पूरा पूरा दर्द भरा पूरा छलक रहा है।
हाँ। हम्म।
एक आज ही गाना आया है मेरा गा एल्बम का नाम है कफ़न, कबर के बाद कफ़न, तो ये और भी अच्छा गाना है, मुझे और अच्छा लग रहा है ये।
हम्म। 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 कैसे है गाना कैसे है?
हाँ, ये वाला गाना मैं सुना देती हूँ आप लोग को। अरे की धड़कता छतिया हमार सुन के खबरिया माई, अरे हमारे कारण खइल बाटे जनुआ जहरिया माई, अरे सब केहू आवता कफनवा एगो लेके, आ जाए देना माई रे मुअल के मुहवा देखे, जाइब तनी माई रे मुअल के मुहवा देखे। ये गाना रेखा रागनी ऑफिशियल से आज ही रिलीज हुआ है और आप लोग जो लोग नहीं सुने होंगे गंगा न्यूज़ के माध्यम से जाइएगा, आप लोग एक बार जरूर सुनिएगा, बहुत तगड़ा सॉन्ग है।
हम्म।
आपको कैसा लगा?
हमको तो बहुत अच्छा लगा और ये आपके गाने ऐसे ऐसे हैं ना कि गजब गजब। अभी तो लगातार आप ए, कफने वाला, जुदाई वाला, तो पता नहीं किस किस प्रकार के ये गाने गा रही है ना महाराज, ये कहाँ कहाँ से ख्याल आ रहा है? ए, काफी रुलाने वाला खाली आप गाना लेके आ रही है इस टाइम।
कभी कभी ऐसे होता है कि कुछ वीडियो देखते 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 टाइम थोड़ा सा मन में ख्याल आता है, तो हम अपने भैया को भेजते हैं, वहाँ राइटर जी को, वशिष्ठ सुनील सुरीला जी को भेजते हैं, तो ब- बोलते हैं भैया कुछ हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इतने तेज है ना कंपोज, इतने बड़े कंपोजर है, मतलब इतना तेज उनका दिमाग काम करता है ना कि उस मैटर को घुमा फिरा के जो लाइन बनाएंगे ना एक ही बार में पसंद आ जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो लिख देते हैं, इसके बाद से फिर गाते हैं, बाकी वही दिमाग लगाते हैं। कभी काल ऐसा होता है कि मुझे अच्छा लगता है मैटर, मैं भेजती हूँ भैया इसको करते हैं, तो बोलते हैं हाँ ठीक है लिखते हैं, तो अच्छा लिखते हैं वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
और बाकी म्यूजिक बनाते हैं हमारे रोहित रतन जी, सारा गाना जिनका वायरल हो रहा है, तो म्यूजिक बनाते हैं।
हम्म। अच्छा ये बताइए, कब से शुरुआत आपने मतलब गाना अ, करी है, कब से मतलब कि स्टार्टिंग की है, कैसे ख्याल आया मन में कि हम गाने मतलब कि गा, गाना है हमको, पढ़ना लिखना नहीं है या कुछ और भी अ, लाइन में जाना नहीं है, अफसर नहीं बनना, ये सब चीज?
हाँ, मैं बहुत शुरू से मतलब मेरे मन में ये था ना कि मुझे नहीं लगता है कि अ, किसी लड़की का कोई एक सपना हो शुरू से, मुझे ये बनना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं जब 2-3 में पढ़ती थी ना तभी मैं पहली बार शायद 3 में पढ़ती थी तो मैं स्कूल में गाना गाई थी।
हम्म। हम्म।
तो जो सर थे ना वो मुझे अ, इतना खुश हुए थे ना मतलब हमारे पे कि अ, पीठ पे ऐसे ठोके थे, बच्चा बहुत अच्छा।
हम्म।
तो मुझे बड़ा अच्छा लगा था। फिर धीरे-धीरे मैं पढ़ती रही, फिर 8वीं क्लास में गई अ, तो फिर वहाँ पे भी मैं गाना गाई थी, तो बहुत लोगों को पसंद आया सबको।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमारे सर एक थे, थोड़ा इंटरेस्ट रखते थे इसी लाइन से ज़्यादा, तो बोले अ, वो जैसे नाटक-वाटक होता है ना स्कूल में नाटक होता है, फिर गाना गवाया जाता है, तो कोई भी अतिथि लोग जब आते थे, तो मुझे बुला के पहले लेके जाते थे लोग कि ये गाना गाना है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम ही जाते थे, गाते थे, तो सबको पसंद आता था। तो अ, सर बोले कि अ, लड़की कुछ करती थोड़ा एल्बम वगैरह इस टाइप में।
हम्म। हम्म।
तो अ, वो लोग बोले हमको तो मेरे मन में ख़्याल आया तो ऐसे धीरे-धीरे मैं एक-एक सीढ़ी अ, बढ़ती चली आई।
हम्म। हम्म।
ज लोगों से पूछना, जानकारी लेना चालू किया ऐसे-ऐसे करके।
हम्म। हम्म।
तो पहले मैं सबसे पहले आई थी अ, मुझे ज़्यादा दिन हो गया है, लोग समझते होंगे नई सिंगर है अभी जल्दी आई।
कब से कब से गाई गा रही हैं गाना?
अ, मैं 2013 के दिसंबर में आई थी लास्ट मंथ में।
हम्म, हम्म, बनारस में? हम्म।
नहीं, मैं इस लाइन में पैर रखी थी जब, मैं तब का बता रही हूँ।
रखी थी। अच्छा।
हाँ, तो मैं तो बनारस आई 2017 में, 2017 से मैं बनारस हाँ, गाँव से।
अच्छा, अच्छा। तो गांव से अपने स्टार्ट करिए हैं। कहाँ घर हुआ आपका?
अ, मेरा घर आज़मगढ़ है, आज़मगढ़ में अ अ, लाट घाट जो मार्केट है, कांकभार, मैं वहाँ से हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म, वहाँ से।
हुँ।
तो वहीं के मतलब मार्केट में कदम रखी आप?
हाँ, तो अ, नहीं मेरी एक दोस्त थी मनीषा, तो उसके अ, मतलब रिश्तेदारी में एक लोग थे अ, बैकग्राउंड में डांस करते थे, वो भी नहीं उतना कुछ थे, लेकिन होता है ना कोरस वाले जैसे पीछे, तो वो वो 1 आध 2 गाने में वो किए थे, तो उनके माध्यम से मैं धीरे-धीरे करके आई।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। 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 अच्छा कितना स्ट्रगल रहा यहाँ तक पहुँचने में? क्योंकि अभी अभी भी देखा जाए तो काफ़ी आप अ, कामयाब नहीं हुई है, लेकिन अ, काफ़ी अ, अ, हम्म।
हाँ, अभी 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 कुछ नहीं है हम, अभी कुछ नहीं है, अभी बहुत कुछ करना है, अभी तो मैं कुछ नहीं हूँ।
हम्म। हम्म।
लेकिन अ, गंगा न्यूज़ के माध्यम से आप लोग जितने भी लोग देख रहे हैं और आप सभी लोग का प्यार और आशीर्वाद रहेगा तो ज़रूर कुछ होगा, अच्छा ही होगा, कोशिश कर रही हूँ और बल्गर गाने से मैं बहुत दूर हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
अ, मेरी कोशिश यही है पूरा कि मैं साफ-सुथरा गाना गाऊँ, अच्छा गाना गाऊँ, क्योंकि आप लोग कमेंट करते हैं, मेरे यूट्यूब पे कमेंट करते हैं आप लोग कि रेखा जी आप कोई भी ऐसा गाना नहीं गाइएगा, तो मैं आप सभी लोग का कमेंट पढ़ती हूँ।
हम्म।
अ, बहुत लोग कमेंट करते हैं कि आपसे रिश्ता तभी तक है जब तक आप साफ-सुथरे गाने गा रही हैं, उसके बाद से बाय-बाय।
हम्म। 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 कनेक्शन हम्म।
मुझे ऐसा कमेंट आता है, मैं पढ़ती हूँ सही, वो दिल को छू जाता है आप लोग का कमेंट।
हम्म।
तो मेरी कोशिश यही है कि मैं जब मेरा अच्छा चीज़ बज रहा है तो मुझे क्या ज़रूरत है, जब मुझे मेरे अच्छे गाने लोग सुन रहे हैं तो ज़रूरत ही क्या है मुझे गाने की।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बस कोशिश यही अच्छा ही करूँ साफ।
अच्छा गाना आपका कब मतलब बजा, कब मतलब कि नाम पहचान मिला, मतलब कि कौन-सा गाना से शुरुआत मतलब कि आपको जानने लगे लोग?
उम, जानने तो मुझे उसी टाइम में लगे थे लोग जब मैं 2017 में बनारस आई थी, तो मैं बहुत सारा डुएट गाई थी अ, सबके साथ, लगभग मैं सबके साथ गा चुकी हूँ।
हम्म। हम्म। किसके-किसके नाम रख के बताइए क्लियर।
अ, खेसारी भैया के साथ गाई हूँ देवी गीत, समर भैया के साथ तो बहुत सारा गाना है।
हम्म, हम्म। हम्म।
फिर इसके बाद अंकुश राजा जी के साथ गाई हूँ और कल्लू जी के साथ अ, इसके बाद अ, क्या बोलते हैं बनारस के जितने भी स- अ, सारे सिंगर हैं, जितने भी लोग हैं, टीटू रिमिक्स, बबलू सांवरिया, ये पहले यहीं पे लोग रहते थे ज़्यादातर।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म।
टीटू भैया अभी भी हैं, बबलू सांवरिया का पता नहीं कहाँ है।
हम्म।
तो बनारस के जितने भी सिंगर हैं उधर के भी मतलब लगभग मैं सबके साथ गाना गाई हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
कुछ कुछ स्टार जो लोग हैं उनके साथ नहीं, जो ज़्यादा बड़े तो खेसारी भैया भी हैं लेकिन गाए उनके
हम्म। तो सिर्फ पवन सिंह ही तो बाकी रह गए ना, सबके साथ तो आपने गाना गा ही लिया है तब।
<laughs> अ, हाँ लगभग अभी अभी बहुत लोग बाकी हैं। तो मैं उसी टाइम मेरा 2017 में नाम डुएट गाने से अच्छा खासा नाम हुआ था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अ, फिर इसके बाद से थोड़ा सा दिक्कत हुआ, अ, तबीयत वबीयत खराब हो गया तो मैं बहुत मतलब बैक हो गई थी।
हम्म।
फिर मैं मेहनत की फिर अपने आप, लेकिन वो चीज़ नहीं मिला था मुझे जो खुशी मिलना था जब मेरा सोलो बजे।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरा सोलो बजा दो साल पहले अभी अ, एक गाना बजा मेरा आंखों में नींद ना दिल में करार।
हम्म। हम्म।
अ,
थोड़ा सा थोड़ा सा गा दीजिए दर्शक के लिए।
<clears throat> बिल्कुल गा देते हैं।
हम्म।
और खुशी ये हुआ कि मेरे ऑफिशियल से वो रील मतलब वायरल हुआ, रेखा रागनी ऑफिशियल से।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
आइए सुनाती हूँ आपको। हम्म, हम्म, आंखों में नींद न दिल में करार काहे सनम तड़पावेला, ना बा हमरा पता ना बा तोहरा पता का नजरिया चुरावेला, आंखों में नींद न दिल में करार काहे सनम तड़पावेला। थोड़ा सा जुकाम हुआ है इसलिए दिक्कत हो रहा है गाने में, अ, और बेटर होता नहीं तो। तो ये गाना मेरा वायरल हुआ था रेखा रागनी ऑफिशियल से दो साल पहले, तो ज़्यादा खुशी हुआ कि मेरा सोलो गाना बजा। और उसके बाद से तो लगातार फिर अग्नि परीक्षा बजा मेरा गाना अ, मेरे चैनल से ही। अ, अग्नि परीक्षा मैं सुनाती हूँ।
कैसे अग्नि परीक्षा? हम्म।
हम्म, हर जनती जे पढ़ब एतना प्यार में छती हो, लेल रहती अग्नि परीक्षा हो, ए हो, लेल रहती अग्नि परीक्षा हो, खेलब तू खेला एतना करती नहीं पीछा हो, लेल रहती अग्नि परीक्षा हो, ए हो। ये गाना तेजी से वायरल हुआ, अ, लगभग एक लाख एक लाख इसका भी रील बना है, एक लाख प्लस।
हम्म।
और अ, मुझे लगता है अ, ढाई ढाई मिलियन ये गाना भी है मेरे ऑफिशियल से। इसके बाद से फिर अभी हाल में कवर वाला वायरल चल रहा है।